नमस्कार, Reena's Food Corner में आपका स्वागत है। आजकल ऑयली फूड सबको अवॉइड करते हैं। इसके लिए हम स्टीम फूड बनाते हैं, जैसे आटे का मोमोज, दाल फरे और भी बहुत सारे रेसिपीज़ स्टीम फूड होते हैं। आपको मेरे चैनल पर ये रेसिपीज़ मिल जाएंगी, सर्च बटन से देख लें। कभी-कभी हमें इडली खाने का मन करता है तो सूजी की तो हम बना लेते हैं दही से, और हमें चावल और दाल का बनाना हो और उसे फर्मेंट करना हो बारिश में या फिर ठंड में तो बहुत ही मुश्किल होता है। कुछ टिप्स एंड ट्रिक्स के साथ इसे बनाएंगे तो बहुत ही अच्छा फर्मेंट होगा। आइए देखिए बिना सोडा, इनो और बिना Citric Acid के कैसे बनाते हैं, मीन्स इसे कैसे फर्मेंट करते हैं। आप इडली बनाने के लिए किसी भी तरह का रेशियो ले सकते हैं, जैसे three is to one, four is to one या फिर two is to one. It means दाल का एक पार्ट लेते हैं और चावल का दो या फिर तीन या फिर चार पार्ट ले सकते हैं। लेकिन आप हेल्थ कॉन्शियस हो तो उस कंडीशन में तीन या चार भाग नहीं ले, टू इज टू वन का रेशियो आप फॉलो करें। जब हम टू इज टू वन का रेशियो बनाते हैं और उसे जब इडली बनाते हैं तो गले में नहीं फंसता है, मीन्स सूखा नहीं लगता है और कम चावल से इसे बनाया जा सकता है। इस इडली के Batter को मैंने एक कप उड़द दाल लिया है और दो कप चावल लिया है और एक कप पारबॉइल्ड राइस लें, जो डार्क कलर के होते हैं और थोड़े से मोटे होते हैं। एक कप चावल जनरली जो हम घर में यूज करते हैं वो वाला ले लें, या फिर मार्केट में जो इडली के चावल के नाम से मिलते हैं उसे खरीद लें। चावल और दाल को अलग-अलग बर्तन में भिगो करके रखें ओवरनाइट के लिए। आप चाहे तो पीसने वक्त एक टेबल स्पून मेथी के दाने ले सकते हैं, उसे भी भिगो दें और दो तीन बार पानी से धो करके पहले उड़द दाल पीसें, फिर चावल पीसें। कोशिश करें पीसने वक्त कम पानी का इस्तेमाल करें। जब आप पीस लें तो किसी बड़े बर्तन में इसे रख लें और इसे ढक दें। कंबल या मोटे चादर से इसे ढक करके रखें या फिर इस बर्तन को कुकर में रख दें और ढक्कन लगा दें और किसी गर्म जगह पर रखें। यदि आपके पास माइक्रो ओवन हो तो उसे प्री हीट कर लें और माइक्रो ओवन को ऑफ कर दें और Batter वाले बर्तन को उसमें रखें ढक करके, तो ओवरनाइट में ये फर्मेंट हो जाता है। या फिर चौथा तरीका, जब आप खाना बनाएं तो दूसरे बर्नर में इस बर्तन को रख दें ढक करके, बिना गैस जलाए। हीट से भी फर्मेंट हो जाता है। गर्मियों में इसे कहीं रखने की ज़रूरत नहीं पड़ती है, खुद भी ये फर्मेंट हो जाता है।
इस Batter से आप इडली, Dosa, Uttapam, ढोकला और गुजराती डिश इदरा बना सकते हैं। कुछ रेसिपीज़ आपको मेरे चैनल पे मिल जाएगी और कुछ रेसिपीज़ आने वाली हैं। यदि आपको और भी क्रिस्पी Dosa बनाना हो तो थोड़े से पोहे आप फुला करके पीस करके रख सकते हैं, मिन्स मिला सकते हैं, या फिर बचे हुए चावल भी आप पीस करके इसमें डाल सकते हैं, तब भी काफ़ी क्रिस्पी बनता है। इन सभी टिप्स को आप फॉलो करते हुए पहली बार भी बनाएंगे तो बहुत ही अच्छा बनेगा। मैंने इसे मोटे चादर से ढक करके रखा था ओवरनाइट। जब अच्छी तरह से फर्मेंट हो जाता है तो काफ़ी हल्का हो जाता है। देखिए फर्मेंट हो गया है। इसे अच्छी तरह से मिला लेते हैं। और ध्यान रहे, जब हम पीसते हैं उसके बाद इसमें नमक नहीं डालते हैं। जब फर्मेंट हो जाता है तब इसमें नमक डालते हैं। यदि पहले से नमक डाल करके फर्मेंट करेंगे तो फर्मेंट नहीं होता है। अभी बारिश के दिनों में काफ़ी अच्छा फर्मेंट हो गया है। आप भी ये टिप्स को फॉलो करें और इससे आप छः सात रेसिपी बना सकते हैं। जब फर्मेंट अच्छा हो जाता है तो सबसे पहले आप इसे इडली बनाएं और बचे हुए Batter को आप फ्रिज में रख दें। बिना नमक डाले ख़राब नहीं होता है। आपको जितना भी इडली बनाना है एक अलग से बर्तन में निकालें और स्वादानुसार इसमें नमक डाल दें, थोड़ा सा पानी डाल दें और इसे अच्छी तरह से मिला लें। देखिए काफ़ी अच्छा फर्मेंट हुआ है और ज़्यादा थिक Batter नहीं रखते हैं। इस तरह की कंसिस्टेंसी रखते हैं इडली बनाने के लिए। जिस बर्तन में आपको इडली बनाना है उसमें पानी डाल दें और एक टुकड़ा नींबू डाल और सांचे को ग्रीस कर लें तेल से या फिर घी से और उसमें Batter डाल दें कुछ इस तरह से। अब इसे कुकर में रख दें। यदि आप लो फ्लेम करते हैं तो 15 से 20 मिनट में ये स्टीम हो जाता है या फिर हाई फ्लेम करते हैं तो 5 से 7 मिनट के लिए स्टीम हो जाता है। जब हम सांचे में डालते हैं तो ज़्यादा Batter ना डालें, क्योंकि जब इडली बनती है तो थोड़ी सी फूल जाती है और बड़ी भी हो जाती है। मैंने लो फ्लेम करके इसे 17 मिनट रखा है। आप उंगली गीला कर लें और उसे टच करें इडली को। यदि स्टिकी नहीं हो रहा इसका मतलब कुक हो गया है। चाकू से प्रिक करके देखते हैं और चाकू पे स्टिक ना हो तो भी कुक हो जाता है। जब इडली ठंडा हो जाता है तभी हम इस सांचे से निकालते हैं, तब ये अच्छी तरह से निकल जाता है।
इसे चटनी या सांभर के साथ खाया जा सकता है। और मैंने सोलिमो का इडली स्टैंड लिया है जिसमें फाइव प्लेट्स हैं। उसमें सांभर बना लें और ऊपर से स्टीम इडली को कर लें। उस कढ़ाई में मैंने चावल के आटे और उड़द के आटे से बनाया था। आज फ्रेश चावल और दाल से मैंने बनाया है। इसका टेस्ट ज़्यादा अच्छा लगता है। देखिए, एक इडली को आपको दिखाती हूँ, बहुत ही अच्छा बना है। अब प्लेट वाला भी ठंडा हो गया है, किसी चम्मच से आप इसे निकालें। इस सांभर की और इस इडली की रेसिपी बहुत ही जल्दी आएगी। जब कुछ इडली बच जाए तो आप उसको फ्राइड इडली, मंचूरियन इडली और वेजिज इडली बना सकते हैं। आप तंदूरी इडली भी इसका बना सकते हैं। इन सभी की रेसिपी मेरे चैनल पे आपको मिल जाएगी, प्लीज़ चेक कर लें। तो आपको वीडियो कैसा लगा? अच्छा लगा होगा तो इसे लाइक करें। आप जब कभी भी इडली बनाएं तो इस टिप्स और ट्रिक्स को ज़रूर फॉलो करें, बहुत ही अच्छी बनेगी।
मेरे चैनल पे आपको बहुत तरह की इडली बनी हुई मिलेगी, साथ में तीन चार तरह के सांभर भी मिलेंगे, आप प्लीज़ चेक कर लें।
और अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ कर ले और वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करना ना भूलें। तो मिलती हूँ मैं आपसे नेक्स्ट रेसिपी के साथ, तब तक के लिए take care and thanks for watching.